नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कृषि मंत्री बादल ने सूखे की स्थिति का लिया जायजा। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने खूंटी में सूखे की स्थिति का जायजा लिया। खूंटी के मुरहू पथ के पास स्थित खेतों का निरीक्षण कर खेती की स्थिति की जानकारी ली। उन्होंने देखा कि अब तक कहीं भी रोपाई शुरू नहीं हुआ है। उन्होंने उपायुक्त से फोन कर कहा कि जिले में वर्षापात और कृषि की रिपोर्ट सही नहीं मिल रही है। उन्होंने रिपोर्ट पर उपायुक्त को संवेदनशील होकर नजर रखने के लिए कहा, जिससे किसानों को लाभ पहुंचाया जा सके। पत्रकारों से बात करते हुए कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि राज्य के साथ साथ खूंटी की स्थिति सुखाड़ की ओर जा रहा है। औसत वर्षा से छियालीस प्रतिशत कम बारिश हुई है, यह चिंता का विषय है। पंद्रह अगस्त तक धान रोपाई का समय है, अभी तक एक भी खेत में धान की रोपाई नहीं दिख रही है। उन्होंने मौके पर बताया है कि वैकल्पिक उपाय को लेकर उच्च स्तरीय बैठक किया गया है, जिसमें विषम परिस्थितियों में किसानों की मदद को लेकर सुझाव आए हैं। Jharkhand राज्य फसल राहत योजना के तहत फसल रोपाई में अगर किसानों को मुआवजा दिया जाएगा। योजना के तहत किसानों को राज्य सरकार सीधे राशि देगी। Jharkhand विधानसभा मानसून सत्र 29 जुलाई से सुखाड़ पर विशेष चर्चा। Jharkhand में 29 जुलाई से शुरू होने वाले मानसून सत्र के हंगामेदार होने के आसार हैं। राज्य के मुख्य विपक्षी दल बीजेपी ने अध्यक्ष की बुलाई बैठक से दूरी बनाकर यह साफ कर दिया है। बता दें, Jharkhand में रूठे हुए मानसून को लेकर एक अगस्त की दूसरी पाली में सदन के अंदर चर्चा होने की संभावना है। इसको लेकर कार्य मंत्रणा की आहूत बैठक में सर्वसम्मति बनाने की कोशिश होगी। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने छह दिन के छोटे सत्र को उपयोगी बनाने की अपील सत्ता पक्ष और विपक्ष के विधायकों से की है। वहीं माले विधायक विनोद सिंह ने इस मौके पर कहा है कि मानसून सत्र में बगैर किसानों के हित की बात किए यह उपयोगी साबित नहीं हो सकता। Jharkhand में इस बार कोरोना संक्रमितों में 40 फीसदी महिलाएं। रांची में पूरे राज्य के मुकाबले सबसे अधिक कोरोना संक्रमित हैं। राज्य के स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के अनुसार बुधवार तक तीन सौ पचासी एक्टिव मरीज थे। वहीं रिम्स में सिर्फ तीन मरीज ही भर्ती हैं। बता दें, रिम्स के विशेषज्ञ चिकित्सक डॉक्टर देवेश के अनुसार भर्ती व कुल मिल रहे मरीजों में चालीस फीसदी महिलाएं हैं, जबकि साठ प्रतिशत पुरुष संक्रमित हैं। उन्होंने कहा, पिछली तीन लहरों के मुकाबले महिलाओं के संक्रमित होने की दर ज़्यादा है। उन्होंने बताया है कि इस लहर में अब तक कोई गंभीर मरीज नहीं मिला है। जिन लोगों की मौत हुई है वो पहले से किसी न किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित थे।
Jharkhand आंदोलनकारियों का प्रदर्शन 29 जुलाई को। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा की ओर से 16 सूत्री मांगों को लेकर 29 जुलाई को विधानसभा मार्च सह घेराव कार्यक्रम होगा। इसमें Jharkhand अलग राज्य से जुड़े आंदोलनकारी शामिल होंगे। घेराव कार्यक्रम का आयोजन जेल जाने की बाध्यता समाप्त करने, सभी आंदोलनकारियों की पहचान करने, सबको समान पेंशन देने, Jharkhand आंदोलनकारी कल्याण बोर्ड का गठन करने व आंदोलनकारियों के आश्रितों की सीधी बहाली करने, आंदोलनकारियों के वंशजों आश्रितों को प्राथमिक शिक्षा से लेकर उच्च शिक्षा तक निःशुल्क व्यवस्था करने आदि मांगों को लेकर किया जाएगा। हर घर तिरंगा प्रभात फेरी को रवाना करेंगे राज्यपाल। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत हर घर तिरंगा कार्यक्रम में 12 अगस्त को रांची विश्वविद्यालय के 1000 छात्र राजभवन से प्रभात फेरी निकालेंगे। इस प्रभात फेरी को राज्यपाल रमेश बैस सुबह सात बजे रवाना करेंगे। बता दें, प्रभात फेरी मोराबादी स्थित आर्यभट्ट सभागार परिसर में आकर समाप्त होगी। इसी दिन शाम चार बजे राज्यपाल रांची विश्वविद्यालय के R U I E T E C P C centre of excellence का भी उद्घाटन करेंगे। कुलपति डॉक्टर अजीत कुमार ने बुधवार को राज्यपाल से मिलकर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के उद्घाटन के लिए आमंत्रित किया, जिसे राज्यपाल ने स्वीकार कर लिया है। साहेबगंज में ईडी के तीसरे दिन भी हुई जांच। साहेबगंज में अवैध खनन व मनी लॉन्ड्रिंग मामले को लेकर ईडी की जांच लगातार तीसरे दिन भी जारी रही। ईडी की टीम सुबह करीब ग्यारह बजे साहिबगंज जिला खनन कार्यालय पहुंचकर आवश्यक दस्तावेज जुटाए व पदाधिकारियों से पूछताछ की। इसके बाद अधिकारियों के साथ क्रेशर प्लांट व माइंस की जांच करने निकल गए। जांच में जाने के दौरान डीएमओ विभूति कुमार, सीओ अब्दुल समन, प्रदूषण बोर्ड के पदाधिकारी कमलाकांत पाठक व पार्षद मुख्यालय राजीव कुमार सिन्हा के अलावा सरकारी अमीन व सीआरपीएफ जवानों के साथ मंडरो प्रखंड के मुंडली मौजा स्थित हीरा भगत के क्रेशर प्लांट व माइंस की जांच करने पहुंची। गढ़वा के मरीज में मंकी पॉक्स की आशंका। गढ़वा सदर अस्पताल के आईसीयू में इलाजरत मंकी पॉक्स के आठ वर्षीय संदिग्ध बच्ची का आज सैंपल लिया गया। बता दें, सैंपल को national institute of virology Pune में जांच के लिए भेजा जाना है। इसकी तैयारी में स्वास्थ्य विभाग जुटा हुआ है। इस संबंध में जिला महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर संतोष कुमार मिश्रा ने बताया है कि सदर अस्पताल में इलाजरत मरीज को लेकर राज्य इकाई द्वारा मिले गाइडलाइन के अनुसार सैंपल लिया गया। इसके बाद उसे पुणे भेजने की तैयारी चल रही है। डॉक्टर संतोष कुमार मिश्रा ने बताया है कि सैंपल को शीघ्र ही भेज दिया जाएगा। डॉक्टर मिश्र की निगरानी में सदर अस्पताल के लैब टेक्नीशियन ने मरीज का सैंपल लिया है।
जज उत्तम आनंद हत्याकांड का फैसला पुण्यतिथि पर। धनबाद के अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद हत्याकांड का फैसला कल सुनाई जाएगी। बता दें, यह फैसला ठीक उसी तारीख को आने वाला है जिस तारीख को एक साल पहले जज उत्तम आनंद की हत्या की गई थी। यह उनकी पुण्यतिथि भी है। बताते चले कि जज उत्तम आनंद की हत्या 28 जुलाई 2021 को की गई थी। सीबीआई की विशेष कोर्ट में मामले की सुनवाई हुई थी, जहां सुनवाई करते हुए सीबीआई की विशेष न्यायाधीश रजनीकांत पाठक ने मामले को सुनने के बाद फैसला सुनाने का निर्णय लिया है। बचाव पक्ष की ओर से अधिवक्ता कुमार बिमलेंदु ने लिखित बहस दायर की। बता दें, अभियोजन पक्ष से सीबीआई के विशेष लोक अभियोजक अमित जिंदल पहले ही अपनी बहस कर चुके हैं। सीएम Hemant ने पाँच जिले को इक्यासी सौ अंठानवे एकड़ से अधिक भूमि में फलदार पौधे लगाने का दिया लक्ष्य। लोहरदगा में आयोजित बिरसा हरित ग्राम योजना सम्मान समारोह में सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि अब तक एक एकड़ भूमि पर फलदार पौधा लगाने की स्वीकृति दी जा रही थी। अब सरकार की योजना पचास एकड़ भूमि पर फलदार पौधा लगाने की स्वीकृति देने की है। साथ ही उन्होंने कहा है कि सरकारी भूमि पर भी ग्रामीण पौधा लगा सके, ऐसा कानून बनाने की योजना है। बता दें, लोहरदगा में आयोजित समारोह में सीएम हेमंत सोरेन ने रांची, खूंटी, गुमला, लातेहार और लोहरदगा के करीब उनासी सौ अठहत्तर परिवारों को इक्यासी सौ अंठानवे पॉइंट आठ दो एकड़ से अधिक भूमि के लिए फलदार पौधा उपलब्ध कराने का लक्ष्य है। मौके पर उन्होंने इसे लगाने और संभालने का भी लक्ष्य दिया। कार्यक्रम में दस लाभुकों को स्वीकृति पत्र प्रदान किया गया। वहीं मुख्यमंत्री ने लाभुकों को फलदार पौधा और शॉल ओढ़ाकर प्रशस्ति पत्र सम्मान स्वरूप सौंपा। हजारीबाग में एक अगस्त से सुब्रतो कप फुटबॉल टूर्नामेंट। वर्ष 2022-23 के लिए उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल स्तरीय सुब्रतो कप फुटबॉल टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला एक से चार अगस्त के बीच हजारीबाग के करजन ग्राउंड मैदान में खेला जाएगा। इसमें दो विजयी टीम का चयन राज्य स्तर पर होगा। प्रतियोगिता के सफल संचालन को लेकर जिला खेल विभाग की ओर से तैयारी अंतिम चरण में है। पंकज मिश्रा की पचहत्तर करोड़ की संपत्ति जब्त। टेंडर विवाद, अवैध खनन, परिवहन व मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान के दौरान ईडी ने पिछले तीन दिनों के भीतर साहिबगंज में बड़ी कार्रवाई की है। अनुसंधान के दौरान ही ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को गिरफ्तार किया था। बता दें, पंकज मिश्रा फिलहाल ईडी की रिमांड पर हैं, जिनसे पूछताछ जारी है। ईडी ने पंकज मिश्रा के इशारे पर गंगा नदी पर अवैध तरीके से जहाज का संचालन कर रहे राजेश यादव उर्फ दाहू यादव का एक मालवाहक जहाज जब्त किया है, जिसकी कीमत करीब तीस करोड़ रुपए बताई जा रही है। इसके अलावा ईडी ने एक पंकज मिश्रा व उनके सहयोगियों की करीब 45 लाख रुपए मूल्य का सैंतीस पॉइंट पाँच लाख क्यूबिक फीट पत्थर की जब्त किया है।
Ranchi और खूंटी में एनआईए का छापा। माओवादियों के मगध जोन के कुख्यात नक्सली रहे 25 लाख के इनामी प्रद्युमन शर्मा के बेटे तरुण कुमार ने रिमांड पर पूछताछ में राष्ट्रीय जांच एजेंसी को लेवी रंगदारी, हथियार व विस्फोटक सप्लाई से संबंधित स्रोत की विस्तृत जानकारी दी है। बता दें, तरुण कुमार दो दिन पहले ही एनआईए के हाथों गिरफ्तार हुआ था, जिसने बताया था कि पिता प्रद्युमन शर्मा के हजारीबाग पुलिस के हाथों पिछले साल अगस्त महीने में गिरफ्तारी के बाद कमजोर पड़ रहे माओवादियों के मगध जोन को फिर से मजबूत करने वह जुटा हुआ था और जेल में बंद अपने पिता के इशारे पर ही वह माओवादी संगठन को धार देने की कोशिश कर रहा था। कांग्रेस ने बुलाई विधायकों की बैठक, क्रॉस वोटिंग पर क्लास। विधानसभा के मानसून सत्र से ठीक पहले कांग्रेस विधायक दल की बैठक गुरुवार को होगी और इस दौरान पिछले कुछ दिनों से कांग्रेस के अंदर घटित घटनाओं पर विस्तार से चर्चा होगी। सबसे अहम होगा राष्ट्रपति चुनाव में क्रॉस वोटिंग का मुद्दा। बता दें, पार्टी लाइन से अलग जाकर कांग्रेस विधायकों के द्वारा उम्मीदवार को वोट दिए जाने के कारणों की जानकारी भी ली जाएगी। इस मसले पर विधायक दल के नेता आलमगीर आलम और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर से रिपोर्ट भी मांगी गई थी। बिजली टावर पर चुरा रहे थे लोहा, करंट से तीन की मौत। हजारीबाग जिले के विष्णुगढ़ प्रखंड स्थित बनासो के बिलंडी में बड़ी घटना हुई है। बिजली टावर पर चढ़कर लोहे का एंगल चोरी करने गए तीन बिरहोर जनजाति समुदाय के युवाओं की मौत करंट से हो गई। बता दें, घटना मंगलवार की रात अंतिम पहर की है। हादसे के शिकार युवकों में चरकू बिरहोर, नरेश बिरहोर और जेठू बिरहोर शामिल हैं। इसमें जेठू बिरहोर का शव बिजली टावर पर लटका बरामद किया गया, जिसे नेशनल पावर ग्रिड के अधिकारियों ने कर्मियों के जरिए नीचे उतारा। बाकी के दो शवों को हादसे के बाद बिलंडी गांव स्थित मृतकों के स्वजन ने घर ले जाकर कमरे में छुपाकर रख दिया था। सरकारी भूमि पर लगाइए फलदार पौधा, कीजिए सामूहिक दावेदारी, सीएम Hemant. लोहरदगा में बुधवार को जनसभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हमारी सरकार ने जो योजनाएं बनाई है वह धरातल पर कितनी कारगर है यह भी देखना हमारा काम है। राज्य गठन के बाद जितनी भी सरकारें आई उनके समय में बनाई गई योजनाएं कागजों में ही सिमट कर रह गई है। राज्य में कई ऐसे जगह हैं जहां आज भी कभी कोई पदाधिकारी नहीं गया। जनता के लिए बनाई जा रही योजनाएं कागजों में ही खत्म हो जाती थी। हमारी सरकार ने हर किसान हर मजदूर के लिए कोई न कोई योजना देने का काम किया है। कोविड जैसे महामारी के दौरान भी हमारी सरकार ने आम जनता के लिए काम करने का प्रयास किया। बिरसा हरित ग्राम योजना की जमीनी हालात देखने के लिए लोहरदगा आए थे।
Jharkhand के मंदिर जहां भक्त प्रसाद में चढ़ाते हैं नमक। सरकारी दस्तावेजों में नूनबिल मेला के नाम से दर्ज, जो नूनबिल नदी के किनारे लगता है। यहाँ देवी और नदी दोनों का नाम नूनबिल है। बता दें, कुछ लोगों इसे नूनबिल बुढ़ी के नाम से भी पुकारते हैं। नूनबिल में दो शब्द है जिसका शाब्दिक मतलब नून यानी नमक और बिल का मतलब बिला जाना या गायब हो जाना है। बता दें, इस क्षेत्र के पुराने लोग यह भी बताते हैं कि नमक की देवी की नमक से पूजा की परंपरा कितनी पुरानी है। वर्ष 1910 में प्रकाशित एस एस एल ओमैली के बंगाल डिस्ट्रिक्ट गजेटियर संताल परगना के मुताबिक वर्ष 1900 के बहुत साल पहले भी यहाँ पूजा प्रचलन में थी और उस स्थान पर तब भी मेला लगता था। अफसर घर घर पहुंचेंगे तभी योजनाओं का मिलेगा लाभ, सीएम Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि किसानों के उपजाए कृषि उत्पादकों का उचित मूल्य मिल सके, इसके लिए राज्य सरकार ग्रामीण क्षेत्रों में कोल्ड स्टोरेज और बाजार प्रबंधन की व्यवस्था करेगी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने बुधवार को लोहरदगा में बीएस कॉलेज स्टेडियम परिसर में आयोजित बिरसा हरित ग्राम योजना सम्मान समारोह एवं परिसंपत्ति वितरण कार्यक्रम में बोल रहे थे। उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार ने इन सुदूर क्षेत्रों में बसे लोगों तक विकास योजनाओं को पहुंचाने का प्रयास कर रही है, लेकिन जब पदाधिकारी घर घर तक पहुंचेंगे तभी जनता को योजनाओं का लाभ मिल सकेगा। ग्रामीण महिलाएं बनाएंगी साढ़े तीन लाख तिरंगा, हर घर तिरंगा की शुरुआत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हर घर तिरंगा अभियान की घोषणा के बाद मेदिनीनगर के चैनपुर प्रखंड में स्थित चैनपुर महिला आजीविका सिलाई उत्पादक समूह द्वारा संचालित कोयल अपेरल पार्क की महिलाओं ने मार्केट में आए इस भारी डिमांड को पूरा करने के लिए अपनी कमर कस ली है। बता दें, प्रखंड में स्थित कोयल अपरेल पार्क की महिलाओं ने तिरंगा बनाना शुरू कर दिया है। जानकारी के अनुसार अभी तक उन्हें साढ़े तीन लाख तिरंगा झंडों की डिमांड मिली है। इसके लिए कुल पचहत्तर महिलाओं ने काम शुरू कर दिया है। बिहार की कृष्ण बम सत्तर की उम्र में अठारह घंटे में जलार्पण किया। सत्तर की उम्र लेकिन जज्बा सत्रह की उम्र को भी मात देने वाला है। बता दें, ये बात बिहार में कृष्ण बम के नाम से मशहूर एक महिला डाक बम के बारे में बेशक कही जा सकती है। बता दें, कृष्णा मूल रूप से मुजफ्फरपुर के रहने वाली हैं। सोमवार को सुल्तानगंज से जल उठाने के बाद उन्होंने देवघर बाबा धाम तक की 108 किलोमीटर लंबी की यात्रा महज 18 घंटे में ही पूरी कर फिर से सबको हैरान कर डाला। बता दें कि कृष्णा पूरे बिहार में कृष्णा बम के रूप में ख्यात है। देवघर पहुंचने के बाद कृष्णा बम ने पहले बाबा मंदिर के प्रांगण में जलार्पण किया, फिर बाय आरगा में गंगा जल अर्पित किया। इस उम्र में कृष्णा बम का डाक कांवर ले जाने को देखते हुए प्रशासन ने उनकी सुरक्षा और मदद के लिए फोर्स लगा दी थी।
बोकारो में ऑटो चालक ने ईमानदारी की मिसाल पेश की। Jharkhand के बोकारो जिले के एक ऑटो चालक ने ईमानदारी की मिसाल पेश की है। दरअसल बोकारो के शहरी इलाके में ऑटो चलाने वाले एक चालक को अपने ऑटो में मोबाइल से भरा एक बैग मिला, जिसके बाद ऑटो चालक ने ईमानदारी का परिचय देते हुए मोबाइल से भरे बैग को सिटी डीएसपी को सौंप दिया। सिटी डीएसपी ने जब अपने सामने इस बैग को खोला तो इसमें उन्नीस एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन मिला है। इस बारे में सिटी डीएसपी कुलदीप कुमार ने बताया है कि इतने सारे मोबाइल का बैग में मिलना यह दर्शाता है कि कहीं न कहीं मोबाइल चोर गिरोह की सरगना महिला होगी। राजभवन के पास जेपीएससी अध्यक्ष की नियुक्ति संबंधित कोई प्रस्ताव लंबित नहीं। राजभवन की ओर से यह स्पष्ट किया गया है कि Jharkhand लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति से संबंधित कोई भी प्रस्ताव या संचिका राज्यपाल के पास लंबित नहीं है। इस संबंध में कोई भी संचिका अभी तक राज्य सरकार द्वारा राज्यपाल के समक्ष प्रेषित नहीं की गई। राजभवन की ओर से सूचित किया गया है कि सहायक अभियंता परीक्षा के अभ्यर्थियों द्वारा राजभवन में Jharkhand लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति के संदर्भ में विभिन्न माध्यमों से आवेदन प्रेषित किए जा रहे हैं और अभ्यर्थी दूरभाष पर भी राजभवन के विभिन्न पदाधिकारियों से संपर्क कर Jharkhand लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल से अतिशीघ्र कराने के लिए आग्रह कर रहे हैं। मानव तस्करी के सरगना पन्नालाल के खिलाफ आरोप तय। मानव तस्करी कर करोड़ों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग करने के मामले में मानव तस्करी के किंगपिन पन्नालाल महतो, उनकी पत्नी सुनीता कुमारी, भाई शिवशंकर गंझू उर्फ शिव शंकर महतो एवं सहयोगी गोपाल उरांव के खिलाफ ईडी की विशेष अदालत ने आरोप गठित किया है। आरोप गठन के साथ ही आरोपियों की मुश्किलें बढ़ गई है। पन्नालाल महतो समेत चारों आरोपी जेल में हैं। धनबाद में सप्लाई वाटर की राशनिंग की तैयारी। दस दिन और बारिश नहीं हुई तो धनबाद शहरवासियों को एक दिन बीच कर सप्लाई पानी मिलेगा। जुलाई के अंतिम माह में मैथन डैम का जलस्तर 455 फीट पर पहुँच गया है। बता दें, जलस्तर चार सौ तिरपन फीट होने पर सप्लाई करने में विभाग को कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। इसके बावजूद मैथन का पानी बंगाल में सिंचाई के लिए हाइडल से छोड़ा जा रहा है, जिससे जल स्तर और गिरता जा रहा है। इसे देखते हुए पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के जेई डीएन महतो का कहना है कि बारिश अगर 10 दिन के अंदर नहीं होती है तो शहर में पानी सप्लाई करने में परेशानी होगी। इस कारण विभाग राशनिंग करने की तैयारी में जुटा है। विश्व आदिवासी दिवस पर पाहनों को सम्मानित किया जाएगा। आदिवासी जन परिषद की बैठक बुधवार को करमटोली स्थित कार्यालय में हुई। अध्यक्षता परिषद के अध्यक्ष प्रेम साई मुंडा ने की। बैठक में निर्णय लिया गया कि 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस का कार्यक्रम धुमकुड़िया भवन करमटोली में होगा। इस दौरान विभिन्न मौजा के पाहनों को सम्मानित किया जाएगा।
दिसंबर 2023 तक सशस्त्र बलों में भरे जाएंगे चौरासी हजार खाली पद। गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने बुधवार को राज्यसभा को सूचित किया है कि सरकार ने दिसंबर 2023 तक केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में चौरासी हजार चार सौ पाँच मौजूदा रिक्तियों को भरने का निर्णय लिया है। बता दें, भाजपा सांसद अनिल अग्रवाल के एक लिखित प्रश्न का उत्तर देते हुए मंत्री ने आगे कहा है कि कांस्टेबल के पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पदों को भरने के लिए परीक्षा पहले ही आयोजित की जा चुकी है। यह जानकारी समाचार एजेंसी एएनआई ने दी है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.